तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। कल forest gaurd का एग्जाम हो ही गया, फिर देख भी लिया होगा आपने, पेपर मिला भी लिए होंगे आंसर आपने। अब आपको कहोगे सर आंसर की तो आई नहीं, कमी है क्या आंसर की की आजकल? आंसर की तो आजकल हर कोई बना ही लेता है, ऊपर से गूगल है, हर चीज़ तो है, आंसर तो एक घंटे डेढ़ घंटे में पता चल जाता है। इसलिए मैं आंसर की पे जो बता आपके क्वेश्चन थे उस पर मैं डिस्कस नहीं करूँगा। मेनली जो आप लोगों ने पेपर देखा होगा वही हुआ जिसकी उम्मीद थी, क्योंकि यूकेपीएससी ने पिछले तीन पेपर, पहले पटवारी, फिर कनिष्ठ सहायक, फिर आपका forest gaurd, लगभग एक ही पैटर्न पे रखे। पटवारी थोड़ा सा इनसे हल्का था, कनिष्ठ सहायक अपने आप को थोड़ा सा लीक से हटके था, जिसकी उम्मीद कम थी बच्चों को, ठीक है। और forest gaurd भी लगभग लगभग कनिष्ठ सहायक की तरह नहीं, लेकिन लगभग लगभग, ठीक है, उसका हाँ मतलब मान के चलिए सेवेंटी से एटी परसेंट उसी के समान था, कुछ क्वेश्चन उसमें हटके थे, ठीक है। पद काफ़ी हैं, आठ सौ चौरानवे पद हैं, और ये आठ सौ चौरानवे पद कम नहीं होते हैं, ठीक है। इस पद में, इसमें जब इसका रिजल्ट आएगा, पुलिस कांस्टेबल की ज्वाइनिंग हो चुकी होगी, जो सही रहा सब कुछ तो ठीक है। पटवारी की भी लगभग लगभग ज्वाइनिंग हो चुकी होगी, कब तक? जब तक कि forest gaurd का रिजल्ट आएगा। कनिष्ठ सहायक की एटलीस्ट टाइपिंग तक की प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी होगी जब इसका फाइनल रिजल्ट आएगा, यानी इसका फाइनल रिजल्ट आने तक कनिष्ठ सहायक का भी फाइनल रिजल्ट आ चुका होगा यूकेपीएससी की ओर से। इस वजह से कई छात्र अपने आप में इस एग्जाम में नहीं आएंगे, यानी एग्जाम देने तो वो आएंगे, लेकिन अगर कहीं ना कहीं पटवारी में सिलेक्शन हो जाता है, पुलिस कांस्टेबल में सिलेक्शन हो जाता है, या फिर कहीं और सिलेक्शन हो जाता है, तो बहुत से छात्र आपका इसके एग्जाम के लिए, यानी जो forest gaurd का पेपर है उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या उसके फिजिकल के लिए नहीं आएंगे, क्योंकि 25 किलोमीटर दौड़ना इतना आसान नहीं है बच्चों, ठीक है। उनके लिए स्पेशली जो ऑलरेडी जॉब में लग चुके हैं, और कई बच्चे, कई लोग तो ऐसे भी होते हैं उनने कल पेपर ही नहीं दिया होगा, इसलिए नहीं देते हैं पेपर, उनको पता है एक तो या तो 25 किलोमीटर दौड़ना भी है, फिर अगर कहीं दूसरी जगह सेलेक्ट हो चुके हैं तो फिर क्यों देगा कोई पेपर, ठीक है। तो कॉमन सेंस सी बात है, एक नॉर्मल सी बात है। तो जैसा आपका पेपर था, जिस तरीके का पेपर था, एक अपने आप में बेहतर पेपर हम लोग उसको कह सकते हैं। अब आपका पता नहीं कैसा रहा पेपर, ठीक है। मैं तो यही उम्मीद कर रहा था कि पैंसठ के आसपास, साठ पैंसठ पैंसठ छियासठ नंबर के आसपास वाला पेपर कहीं ना कहीं रहेगा, वही पेपर रहा भी, ठीक है। और उसमें आपने एक चीज़ देखा होगा, जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, आर्थिक सर्वे, इकोनॉमी सर्वे, और नया वाला नहीं पूछा। देखो पुराना इसलिए पूछा क्योंकि नया तो अभी अपलोड ही नहीं हुआ है, साइट पे ही नहीं है, तो आयोग वाले कहाँ से पूछेंगे उसको, ठीक है, उनके पास भी नहीं होगा उसका डेटा। तो पुराने इकोनॉमी सर्वे से उत्तराखंड के क्वेश्चन पूछे हैं। उत्तराखंड जो जीएस की, जीएस तो खैर उतना ज़्यादा हार्ड तो थी नहीं, दो चार क्वेश्चन उसमें हार्ड थे, जीएस बाकी ठीक ठाक थे, ठीक है। हिंदी थोड़ा सा अपने आप में इस बार उसने लीक से हटके पूछ ली, यानी जैसे आप उम्मीद कर रहे थे उसके हटके पूछ ली, ठीक है। अब मेनली क्या आता है, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि सर कहीं ना कहीं जो हमारा कट ऑफ रहेगा वो कितना रह सकता है, क्या रह सकता है। देखिए मैं आपको बताता हूँ, जितने नंबर ऑफ पोस्ट हैं, ठीक है, मैं ये मेरा व्यक्तिगत मत है, मैं आपसे नहीं कह रहा हूँ कि जितना मैं कहूँगा उसी के समथिंग रहेगी। जितना नंबर ऑफ पोस्ट है, जितने स्टूडेंट अदर पोस्ट में सेलेक्टेड हो जाएंगे, सेलेक्ट होंगे, यानी तो पटवारी में, कनिष्ठ सहायक में, या फिर अपने आप में किसी और पद में, पुलिस कांस्टेबल में, वो सेलेक्ट होंगे। उसके बाद जो बचता है, कहीं ना कहीं पेपर का ओवरऑल लुक जो बताता है, फाइनल सिलेक्शन के लिए 65 मार्क्स काफ़ी है। यानी अपने आप में जो मुझे लगता है, ठीक है, आप 66 चलेगी, 70 चलेगी या 62 चलेगी, उसमें मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन कहीं ना कहीं अगर आपके जनरल की बात कर रहे हैं, हाँ ठीक, बाकी अपनी कैटेगरी आप अपने हिसाब से तय कर लेना। जैसे कोई एससी में है तो तीन तीन चार नंबर कम आ सकता है, एसटी में तीन चार पाँच नंबर कम आ सकता है, ओबीसी में दो तीन नंबर कम आ सकता है। कहीं ना कहीं जैसे पटवारी के एग्जाम में मैंने आपसे एक चीज़ कहा था, 70 प्लस लगभग सेलेक्ट होगा और 75 तो श्योर है ही है, ठीक है, ये तो 100% था, 75 प्लस जिसके मार्क्स होंगे उसका तो सिलेक्शन है ही है पटवारी में, और 70 प्लस लगभग श्योर है, ये मैंने कहा था, ठीक है, और ये तो श्योर है, ये पटवारी में मैंने कहा था। और पटवारी की आपने कट ऑफ देखी होगी तो ऐसी ही गई है, 72, 71, 69 या कहीं ना कहीं इसी के समथिंग है, दो चार नंबर, दो तीन नंबर वेरिएशन तो आता ही आता है, ठीक है। उसी तरीके से अगर आप पूरे पेपर को एनालिसिस करोगे, पेपर के हार्ड क्वेश्चन को हटाओगे, पेपर के नॉर्मल क्वेश्चन को रखोगे, पेपर में मॉडरेट क्वेश्चन को देखोगे, कहीं ना कहीं जनरल छात्र अगर 65 प्लस है तो वो आराम से बेफिक्र होकर ये समझ सकता है कि उसका चयन हो गया है, ठीक है, इतना मान के चले। अब इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि जिसके 64 होंगे वो सेलेक्ट नहीं होगा, ऐसा बिल्कुल मतलब नहीं है। कहने का मतलब 60 से 65 मार्क्स जिन छात्रों के आ रहे हैं उनका यही केस हो गया, जहां मैंने 70 कहा था ना, वो यही केस के आसपास है। कहीं ना कहीं 60 से 65 वाले छात्र लगभग लगभग चयनित हो जाएंगे अंतिम सिलेक्शन में, जैसे कि 62 में भी हो सकता है, 63 भी हो सकता है, 64 भी हो सकता है। यानी ये कहीं ना कहीं ये 100% तो नहीं कह सकता मैं, लेकिन ये 80% के आसपास, 80-70% के आसपास इनका सिलेक्शन हो जाना चाहिए फाइनल। लेकिन ये जो मुझे व्यक्तिगत तौर पे लगता है कि कहीं ना कहीं इतने के आसपास कट ऑफ इसकी रहनी चाहिए जो पेपर का स्तर था, ठीक है, यानी इतने में 100% सिलेक्शन हो जाएगा। अब डिपेंड करता है कि छात्रों ने पेपर में किया क्या। ये तो पेपर बता रहा है ना कि जैसे 1,43,000 बच्चों ने पेपर दिया, काफ़ी बहुत बड़ा नंबर होता है बच्चों, और हमें सिर्फ 800 कुछ बच्चे ढूंढने होते हैं। अगर आपसे ये, आपसे अगर ऐसा 1,42,000 बच्चे ये कहें कि हमारा पेपर अच्छा नहीं हुआ, 1,42,000, तब भी 1000 बच्चे हैं बच्चों, वो जो पेपर अगर अच्छा होता है तो आठ सौ चौरानवे ही पोस्ट हैं, ये भी आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो आप ये मत सर्च करना कि इसके कितने आ रहे हैं, इसके कितने आ रहे हैं, रियल में जो सेलेक्ट होंगे वो आपको दिखेंगे ही नहीं, क्योंकि वो बहुत कम, मतलब सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं रहते हैं, वो अपना पढ़ते हैं, लगे रहते हैं तैयारी में, हो जाता है उनका सिलेक्शन, ठीक है। लिमिटेड लोग ऐसे होते हैं जो और एक्टिविटीज़ में भी बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं और पढ़ाई में भी एक्टिव होते हैं, तो ठीक है। तो मेरे कहने का ये मतलब है कहीं ना कहीं 65 प्लस अगर आपका स्कोर रहता है तो आप मान के चलिए आप सेलेक्ट हो गए हैं। इसके अकॉर्डिंग आप अपने कैटेगरी के अकॉर्डिंग एक दो दो तीन नंबर कम कर सकते हैं, जैसे E D E W S है दो तीन नंबर ई डब्ल्यू एस कम आ जाएगा, महिला है तीन चार नंबर महिला कम आ जाएगी, तो इसी तरीके से S C S T category है दो तीन तीन चार नंबर वो कम आ जाएंगे, तो वो फाइनल सिलेक्शन की दौड़ में अपने आप में रहेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसके पीछे पद बहुत हैं बच्चों, इतने पद होना अपने आप में बहुत मतलब अच्छी बात है, बहुत बड़ी बात है। क्योंकि पहले भी आपने एक चीज़ नोटिस की होगी, जब forest gaurd का इससे पहले पेपर हुआ था, हालांकि उसकी कट ऑफ तो ऊपर रही थी, क्योंकि यूके ट्रिपल एस में तो आप जानते ही हैं उसके पेपर के आप लोग हैबिचुअल हैं। हैबिचुअल का मतलब वो 2014 से पेपर लगातार कराते आए हैं, तो वहाँ से आपको पता है कि उनका पैटर्न क्या है, किस तरीके के वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं। और यूकेपीएससी पिछले छः महीने से पेपर करा रहा, तो अभी बहुत लोग इसके हैब, आ, मतलब हैबिचुअल नहीं है, यानी अभ्यस्त नहीं है कि किस तरीके के पेपर क्वेश्चन कर रहा है, कैसे क्वेश्चन पूछेगा, क्या रहेगा। तो इस वजह से क्या हो रहा है, आप लोगों के जो मार्क्स हैं वो स्कोर नहीं आप मतलब सही तरीके से कर पा रहे हैं, और ये धीरे धीरे आपके हैबिट में भी आने लग जाएगा। अब देखो एक पैटर्न आपको पता चल गया, जो आप अभी तक इसने दो तीन एग्जाम कराए, अब आपको समझ में आ गया कि एक दो दो तीन क्वेश्चन वो साइंस से पूछ रहा, कंप्यूटर और रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन अच्छे खासे पूछ रहा, उत्तराखंड बहुत ज़्यादा अनावश्यक नहीं पूछ रहा, और उत्तराखंड अगर कुछ लेवल का पूछ रहा तो सिर्फ और सिर्फ करंट से या सरकार के आंकड़ों से संबंधित जो डेटा है वहां से क्वेश्चन उठा रहे हैं, ठीक है। जीएस तो फिर भी वो जीएस का तो कुछ कह नहीं सकते कि जीएस कहीं से भी पूछ सकते हैं, क्योंकि वनडे एग्जाम है और वनडे एग्जाम की जीएस किस पोर्शन से कैसे पूछेगा ये किसी के लिए भी अपने आप में मतलब बहुत ईजिली पिक करना है, बहुत ईजिली समझना ये बहुत मुश्किल होता है। अगर एक प्रॉपर सिलेबस होता जीएस का, एक प्रॉपर तरीके से आपको पता होता कि यार हाँ इस पोर्शन से इतने आएंगे, यहाँ से इतने आएंगे, तब तो हम लोग को जीएस का आइडिया आता। लेकिन आपने एक चीज़ नोट की होगी, जैसे जीएस में भी वो क्वेश्चन पूछ रहा ना, अब वो वन लाइनर डायरेक्ट डायरेक्ट पूछना कम कर दिया उसने। आपको मैंने जैसे जो गहन अध्ययन पॉलिटी की क्लासेस में करा रहा हूँ वहीं से देख लिया आप, चार क्वेश्चन वहीं पर दिख जाएंगे आपको। जो नए राज्यों का निर्माण है वो पहले में ही करा रखा है, फर्स्ट दिन ही करा रखा है पहली क्लास में, वहीं से दो क्वेश्चन आए हैं किस तरीके से हो सकता है, या भारत को क्या कहा गया है, इंडिया यानी भारत यूनियन जो भारत राज्यों का एक संघ होगा, यानी इंडिया या भारत राज्यों का एक संघ होगा, ये क्वेश्चन भी वहीं पे पूछा गया है। आर्टिकल 19 ए देखा होगा आपने वहाँ पे, प्रेस की स्वतंत्रता का अधिकार, वो पहले मैंने कराया था आपको। तो इस तरीके से आप मान के चलिए कि डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन पूछना या डायरेक्टली क्वेश्चन मतलब आना अपने आप में थोड़ा सा वो समझ पे बेस वाला क्वेश्चन पूछ रहा है, यानी आपकी अंडरस्टैंडिंग बेस। अब आपके लिए एक मौका ये है क्योंकि यूकेपीएससी के जो अपने एग्जाम थे, जो जनरल एग्जाम थे, वो हो चुके हैं अब, क्योंकि अब सहायक लेखाकार हैं वो अकाउंट्स के बच्चे उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, वो अकाउंटेंट का पेपर है। अब यूकेपीएससी के पास जो एग्जाम आएगा आपका, एक दरोगा आएगा, जो जनरल एग्जाम रहता है, ठीक है, और एक क्या आएगा बंदी रक्षक, जेल गार्ड वाला बंदी रक्षक। यही दो एग्जाम है बच्चों जो कि यूकेपीएससी के पास आपके बस नहीं। बाकी जो आर ओ ए आर ओ है वो तो उसका अपना एग्जाम है, आर ओ ए आर ओ या कोई भी अलग exam, lower PCS upper PCS, वो तो वो पहले से कराता है। आपका ग्रुप सी का पैटर्न अब खत्म हो गया, यूकेपीएससी से जितना होना था हो गया, क्योंकि पटवारी आपका हो चुका है, कनिष्ठ सहायक आपका हो चुका है, पुलिस कांस्टेबल आपका हो चुका है, फॉरेस्ट गार्ड आपका हो चुका है। यानी एक बहुत अच्छी बात यह है, बहुत सही चीज़ ये है कि विद इन टाइम एग्जाम हुए, वरना इन चार पेपर को कराने में कोई दूसरा आयोग होता चार साल तो लगने ही थे, मतलब आप समझ रहे होंगे, क्योंकि वहाँ बहुत ढिलाई है, बहुत लेट वहाँ पे चीज़ें होती है, बहुत धीमी गति से वहाँ होती है। इतने में अब जिसका भी हुआ, क्योंकि ये तो नहीं कह सकते कि सबका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा, सबका बहुत ख़राब हुआ होगा। अब ये तो पेपर पेपर वो तो आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसा पेपर करके आए बच्चों। लेकिन एक चीज़ याद रखना, इन लोगों ने टाइम से पेपर निपटा दिए तो बहुत अच्छी बात है। यानी दिसंबर से शुरू करने के बाद, अट्ठारह दिसंबर से शुरू करने के बाद विद इन फोर मंथ, चार महीने में चार बड़े एग्जाम कराना वास्तव में यूकेपीएससी के लिए भी एक मतलब आ, क्या कहते हैं तारीफ की बात है, यूकेपीएससी को अप्रिसिएशन की बात है कि हम मानते हैं कि ये बहुत अच्छा काम किया और एक ही शिफ्ट में पेपर किए। अब बीच में पेपर के दलाल जो थे, जिन्होंने पेपर को लीक किया, ये किया वो किया, उन चीज़ों को अगर हम छोड़ दें, उसके अलावा सिर्फ पेपर कंडक्ट कराने की बात है, विद इन टाइम कराने की बात है, चीज़ों को प्रोसेस। और इसमें भी आपने एक चीज़ देखा होगा, कांस्टेबल का भी उसने रिजल्ट देके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा दिया है, पटवारी के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट दे दी है, बाकी चार बड़े एग्जाम करा दिए, तो बहुत अच्छी बात है, वरना चार महीने के पेपर चार साल में भी जा सकते थे, आपको ये भी ध्यान में रखना होगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जिन बच्चों के इतने मार्क्स आ रहे हैं, जो मैं लगभग लगभग अनुमानित बता रहा हूँ, अब यही रहेगा मैं ये नहीं कह सकता हूँ, लेकिन एक अनुमान जो है, क्योंकि नंबर ऑफ पोस्ट बहुत ज़्यादा है, इसी के समथिंग बासठ, तिरसठ, पैंसठ, छियासठ, सड़सठ नंबर, इसी के समथिंग आपकी अंतिम कट ऑफ यानी अंतिम जो आपका परिणाम आएगा आफ्टर फिजिकल, वो यहीं कहीं रहेगा, ठीक है। बाकी आप लोगों के पास जिसका कल पेपर सही नहीं हो पाया, मेन चीज़ तो वो भी है ना, अब जिसका हो गया, क्योंकि आठ सौ चौरानवे बच्चे कौन होंगे वो तो आप ही जानते हैं, या आयोग ही जानेगा, जिस दिन रिजल्ट आएगा वो उसी दिन पता चलेगा। लेकिन निकलने तो आठ सौ चौरानवे ही थी, जो निकल गया निकल गया, अब वो जिसका पेपर हो गया हो गया, जो गया गया, जिसका सही हुआ हुआ, जिसका खराब हुआ हुआ, उस पर कुछ नहीं कर सकते हैं। आपका अगर पेपर खराब हुआ है तो आप आठ सौ चौरानवे में नहीं आइए, मान के चलिए, आप अकेले नहीं हैं बच्चों। आप, मैं कह तो रहा हूँ एक लाख तैंतालीस हज़ार बच्चों ने कल पेपर दिया, एक लाख बयालीस हज़ार बच्चे ऐसे होंगे जिसका सिलेक्शन ही नहीं होगा, यानी एक लाख बयालीस हज़ार एक सौ, सोचिए इतने बच्चे ऐसे होंगे जिनका सिलेक्शन ही नहीं होगा, सिर्फ कितने बच्चों का सिलेक्शन होगा आठ सौ चौरानवे के बाद। तो इसका ये मतलब नहीं है कि जो एक लाख बयालीस हज़ार इतने बच्चे हैं किसी काम के नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि समय आता है, किसी का पहले आता है, किसी का बाद में आता है। अब कोई बेचारा कोई छात्र ऐसा होगा जो रेगुलर मतलब मात खा रहा है, कभी पटवारी में मात खा के आया, कभी कनिष्ठ सहायक में मात खा के आया, कभी पुलिस कांस्टेबल में मात खा के आया, अब बंदी रक्षक में मात खा के आ गया, तो उसको अभी इतना ज़्यादा तनाव या इतना ज़्यादा परेशानी उसको हो रही होगी, मैं समझता हूँ। लेकिन उठ के खड़ा होना होगा बच्चों, उठना होगा फिर से, यानी अपने पैरों पे फिर खड़े होके फिर लड़ना होगा, क्योंकि जब तक आपके पास चांसेस हैं, जब तक आपके पास लगता है कि आप लड़ सकते हैं तो लड़ना चाहिए। बस डिफरेंस इतना रहता है कि थोड़ा सा अपनी प्लानिंग को चेंज करना होता है, जो पढ़ने का तरीका होता है उसको बदलना होगा। इसके अलावा कुछ भी नहीं करना है, क्योंकि स्नातक स्तरीय अगर आपका एग्जाम होता है वो आपके पास पेपर आ जाएगा, कई लोगों का बंदी रक्षक का पेपर होगा वो आएगा, दरोगा का आप पेपर देखेंगे वो पेपर होगा, इसके अलावा जो आर ओ आर ओ है वो पेपर होगा। लेकिन यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, क्योंकि बच्चे कहते हैं कि सर आजकल आप पढ़ा नहीं रहे हो, मोटिवेशनल वीडियो ज़्यादा देते हो। कई बच्चे ये भी कहते हैं कि सही सर आजकल पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, पेपर नहीं है। वही सबके साथ होता है बच्चों, जब आपके पास विज्ञापन नहीं है, यानी सामने फिलहाल ऐसा कोई है नहीं, तो पढ़ाने वाले का भी वो इंथुजियाज्म नहीं देख पाओगे आप, वो तो होता ही होता है। जैसे आप लोगों का पढ़ने में मन नहीं लगता, मेरा भी इसी तरीके से पढ़ाने में मन नहीं लगता होगा, ये आप ध्यान रखना, ठीक है। तो मैं आपसे ये कह रहा हूँ, जैसे फिलहाल अब ऑफ सीजन है, ऑफ सीजन का मतलब कम से कम एक महीना, मतलब 20 दिन 25 दिन, जब तक विज्ञापन नहीं आते, जब तक विज्ञापन जारी नहीं होते आपके। हालांकि जो पुलिस दरोगा जो आपके ये पटवारी वाले हैं वो फिजिकल की प्रैक्टिस करेंगे, जिसका forest gaurd ठीक रहा है वो फिजिकल की प्रैक्टिस करेगा, कई लोग बंदी रक्षक की प्रैक्टिस करेंगे। लेकिन रिटर्न एग्जाम वाले जो मान के चलिए जो रिटर्न के बेस पे आ, मतलब अपनी तैयारी रखते हैं रिटर्न एग्जाम के आधार पर, उन लोगों से मैं ये कहूँगा कि फिलहाल आने वाले समय में, यानी एक महीना डेढ़ महीना जितना भी, वो ऑफ सीजन मान के चले जब तक विज्ञापन आता नहीं। अब इस ऑफ सीजन में आप क्या करते हैं ये भी डिपेंड करता है। आपने कहा ना विज्ञापन नहीं आ रहा, चलो छोड़ो यार, बंद करो, झोला झमटा पकड़ो और थोड़े दिन ऐसी जो है अपना समय निकालो, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ, तो फिर ऐसे आप लोग फिर फंस जाओगे, क्योंकि फिर विज्ञापन आएंगे, फिर आपको फिर तैयारी करनी पड़ेगी, फिर शुरुआत करनी पड़ेगी। इसीलिए टच नहीं छोड़ना है अपना, कहीं ना कहीं मान के चलिए आप अपने टच पे बने रहिए। पेपर अच्छा नहीं हुआ मैं मानता हूँ, जिसका नहीं हुआ ठीक है, और जिसका हुआ वो तो होंगे ही होंगे, इतने बच्चे तो निकलेंगे ही निकलेंगे ना। अब उसमें क्या कर सकते हैं, जिसके नसीब में था वो निकला, जिसके नसीब में नहीं था उसको फिर तैयारी करनी चाहिए। तो आपको कहीं ना कहीं बच्चों ये मान के चलिए पुनः उठना होगा, यानी फिर से आपको एक बार क्या करना होगा, खड़े उठना होगा, क्योंकि ये एग्ज़ाम है और एग्ज़ाम में सफलता का कुछ पता नहीं चलता कि कब मिलेगी। हो सकता है कि पहले बार में ही आपको सफलता मिल जाए, हो सकता है कि आप लगातार स्ट्रगल करें स्ट्रगल करें, फिर अंतिम समय में आपको सफलता मिले। तो ये आपकी परीक्षा है, धैर्य की भी परीक्षा है, आपको एग्ज़ाम भी देते रहने हैं, आपको एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए भी लड़ना है। कहीं ना कहीं आप ये मान के चलिए आप ऐसे दौर से गुजर रहे हैं, सच्चाई है, आप ऐसे दौर से गुजर रहे हैं, अगर आगे न जाएं तो परेशानी, पीछे हट जाएं तो परेशानी, वहीं रहें जहां पे हैं तो परेशानी। इसीलिए याद रखना फॉरवर्ड करना ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है। यानी इतना अगर आप आ चुके हैं, इतना अगर आप ट्रैवल कर चुके हैं, इस राह में इतना अगर चल चुके हैं, तो मैंने आपसे पहले भी कहा है कि 2023 का जो वर्ष है इतना अपने आप को समय देना चाहिए। निकल जाएंगे ना, अब देखो इतने लोग यहाँ निकल जाएंगे, ये सब निकले, अब मान के चलो अब चार साढ़े चार हज़ार बच्चों का करियर लगभग तय हो जाएगा जब कांस्टेबल, पटवारी, forest gaurd, कनिष्ठ सहायक और दूसरा कनिष्ठ सहायक इन एग्जाम में ज्वाइनिंग हो जाएगी। बच्चे कौन? चार साढ़े चार हजार बच्चे जब निकल चुके हैं तो यही बच्चे तो एक जगह से दूसरी जगह सीट खा रहे थे। पटवारी वाला ही पुलिस कांस्टेबल में, पुलिस कांस्टेबल वाला ही कनिष्ठ सहायक में, तो ये बच्चे एक बार निकल जाएंगे तो फिर आपका ही नंबर आएगा, ठीक है। यानी कहीं ना कहीं आप मान के चलिए आपका ही नंबर अब आने वाला है और जब आपका नंबर आने वाला है तो आपको पीछे नहीं हटना है, यानी आप पीछे मत हटिए। ये ऑफ सीजन है, यहाँ पे थोड़ा सा अपनी प्लानिंग को चेंज कीजिए, जहाँ कमी हो रही थी वहाँ देखिए, ये देखिए कि हम पढ़ क्या रहे हैं, पेपर में पूछ क्या रहा है, कितने हम वन लाइनर पढ़ रहे हैं, कितने हम अनावश्यक तथ्य पढ़ते हैं और पेपर जो है बैलेंस आता है, पेपर में किस तरीके की चीज़ें पूछी जाती हैं, उसके अकॉर्डिंग अपना क्या बनाना है, आपको लक्ष्य बनाना है और उस लक्ष्य को भेदने के लिए निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए। पीछे हटने का कोई विकल्प नहीं है बच्चों, ठीक है। विकल्प तब होता जब आपके पास बहुत ज़्यादा संसाधन होते, बहुत ज़्यादा ऑप्शन होते, विकल्प आपके पास होते कि यार ना मैं यहाँ नहीं तो यहाँ कर लेता हूँ, यहाँ नहीं तो यहाँ कर लेता हूँ। अब ऐसा ऑप्शन है नहीं, तो कम से कम 2023 का वर्ष, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप आजन्म सरकारी नौकरी की तैयारी करते रहो और आपकी जॉब लग ही जाएगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। कम मैं इसलिए कह रहा हूँ, लोकसभा इलेक्शन आगे हैं, तब तक जो विज्ञापन आएंगे उसके एग्जाम भी होंगे, तो वहाँ तक आपको प्रयास करना है। कभी-कभी क्या होता है कि हम अपनी मंजिल के अंतिम पॉइंट पे पहुंच चुके होते हैं तो हम वहां से पीछे हट जाते हैं। वहां से पीछे हटने का मतलब फिर हम ना इधर के रहते हैं ना उधर के रहते हैं, मतलब एक ऐसी शक्ति आकाश ऐसी होती जो आपको ये दिखा पाती कि ना अब तेरा प्रयास जो है अंतिम है तो इसको कर लेगा, इस बार पीछे मत हट। बट ये शक्ति कहीं मिलेगी नहीं, तो ये आपको खुद ही अपने आप में क्या करना पड़ेगा, लेके आना पड़ेगा, खुद से ही आपको पूछना पड़ेगा कि यार ना एक और प्रयास मैं कर सकता हूँ, कहीं ना कहीं मेरा भी सिलेक्शन हो सकता है, इस बार इन मेरे भाइयों का हुआ, बहनों का हुआ, इन लोगों का हुआ, तो अगला प्रयास मैं करता हूँ, फिर मैं लड़ लड़ूंगा, फिर मैं उठ खड़ा हूँगा। ये विचारधारा अपने आप में आपको रखनी है, ठीक है। बाकी जो कट ऑफ का मैंने आपको अनुमान बताया, ये एक अनुमानित है बच्चों, ये कोई आ, मतलब ये नहीं है कि इतनी ही रहेगी, सर ने कह दिया तो लक्ष्मण रेखा है, ये कह दिया तो यही रहेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बाकी जो कैटेगरी वाले हैं, कई बच्चे पूछते हैं सर मैं इस कैटेगरी को, मेरी कितनी रहेगी, क्या रहेगी, वो मैं नहीं जानता, लेकिन कहीं ना कहीं सिक्सटी फाइव प्लस वाले सेलेक्ट हो जाएंगे इसमें जनरल कैटेगरी। बाकी आपकी जो कैटेगरी है दो दो तीन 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 चार चार नंबर आप कम कर लीजिए तो आपका सिलेक्शन उतने में हो जाएगा, क्योंकि नंबर ऑफ पोस्ट क्या है अपने आप में पर्याप्त हैं। इतने नंबर ऑफ पोस्ट में आपका सिलेक्शन होना तय है, क्योंकि इसके रिजल्ट आने तक, इसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने तक और बच्चे जो हैं कहीं ना कहीं क्या कर लेंगे, वो ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। ये बात थी। अब कल से आपको क्या करना है क्या नहीं करना आपको मुझे बता देना। कई बच्चे कह रहे थे सर विज्ञापन नहीं आ रहा, आर ओ आर को आप क्यों पढ़ा रहे हो, कई कहते सर दरोगा का कराओ, कई कहते ये कराओ वो कराओ। देख लेना, कमेंट सेक्शन में बता देना, जो आपको करना होगा वही क्लासेज आपके लिए ले आऊंगा। फिर मिलते हैं अगले सेशन पर, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.